Hello students, very welcome to IFAS। तो स्टूडेंट्स, CSIR NET exam जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का सपना होता है कि इस एग्जाम को क्वालिफाई करें, एक अच्छी रैंक लेके आए और बहुत ही अच्छे नंबर लेके आए इस एग्जाम में। और जनरली माना जाता है कि कोई भी स्टूडेंट्स अगर 120 प्लस 130 प्लस स्कोर लेके आ रहा है तो उसने उस एग्जाम में बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है और उसी के वजह से उसकी रैंक जो होगी वो रैंक भी उतनी ही तगड़ी हो जाती है। तो इसलिए ये पता होना बहुत जरूरी है कि स्टूडेंट्स को CSIR NET exam में 120 मार्क्स किस तरीके से लेके आ सकते हैं। क्या आप लोगों को पता है कि आप सिर्फ पढ़ते रहोगे, सिर्फ थ्योरी पार्ट को करोगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस को करोगे, तो इतने से क्या आपके एग्जाम में इतना अच्छा स्कोर आ सकता है? जरूरी नहीं है, क्योंकि बहुत बार बहुत सारी चीजें होती हैं जो कि आप मिस कर देते हो और वो मिस करने के वजह से आप लोगों के दिमाग में चलता रहता है कि मेरा अटेम्प्ट तो इतना अच्छा हुआ है लेकिन हाँ मेरा स्कोर इतना कम क्यों आ रहा है। तो इसी को लेके आज के इस वीडियो में मैं आप सभी स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस करने वाला हूं कि किस प्रकार से आपकी स्ट्रेटेजी हो, किस प्रकार से आपका प्लान हो और किस प्रकार से उसको एग्जीक्यूट कर ले, ताकि आपका जो स्कोर है वो फाइनल जाके, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि एग्जाम को लिखने के बाद, क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद फाइनल आंसर की में आपका जो स्कोर है वो स्कोर 120 प्लस आप लोग लेके आ सके। तो चलिए स्टूडेंट जानते हैं फिर कि क्या स्ट्रेटेजी आपकी होनी चाहिए अपकमिंग CSIR NET exam के लिए, किस प्रकार से आपको प्रिपरेशन करना है, कौन सी चीजें हैं जिसके ऊपर आपको फोकस करना है और कौन सी चीजें हैं जिसको नेसेसरी है आपको करना। तो सबसे पहली बात स्टूडेंट्स इस चीज को क्लियर रखिएगा कि एक एक टॉपिक, जैसे कि आप लोगों को पता है जनरल एप्टीट्यूड, ठीक है, तो जनरल एप्टीट्यूड के मैं आप लोगों के साथ बात करने जाऊं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स यही सोच के चलते हैं कि सर जनरल एप्टीट्यूड जो होता है वो सभी को लगता है कि Mathematics के स्टूडेंट्स आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, लेकिन होता नहीं है। लेकिन ट्रस्ट मी स्टूडेंट्स, आप लोग रिसेंट के 5 पेपर्स अगर आप लेते हो, ठीक है, 5 पेपर बोलो या फिर 5 इयर्स के पेपर्स बोल दो, इतने पेपर्स अगर आप लोग लेते हो तो वो पेपर्स लेने के बाद आपको पता चल जाएगा कि वहां पे कौन से टाइप्स के जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस आ चुके हैं, ठीक है। उसमें से आपको टारगेट क्या करना है, आपको टारगेट करना है 10 types of repeated question, okay, 10 types of repeated questions.
तो ये जो क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे आप सभी के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो सबसे पहला पार्ट जनरल एप्टीट्यूड के वो 10 टॉपिक्स, वो 10 टॉपिक्स को अच्छे से कर लोगे तो वहां से कम से कम आपके 8 क्वेश्चंस तो होंगे जो पक्का आएंगे। अगर 10 टाइप्स के क्वेश्चन बार-बार रिपीट हो रहे हैं तो 8 क्वेश्चन तो इस टाइम पे हमेशा हो ही जाएंगे ना। तो यहाँ पे आप लोगों को टारगेट रखना है कम से कम 15 मार्क का। कोई भी स्टूडेंट्स हो, कोई भी स्टूडेंट्स हो, उस स्टूडेंट्स को जनरल एप्टीट्यूड को करना ही चाहिए, भले उसका Mathematics अच्छा हो या फिर ना हो, जनरल एप्टीट्यूड को आप स्टूडेंट्स को करना ही चाहिए, ठीक है। दूसरी बात आती है यूनिट 4। स्टूडेंट्स को लगता है कि सर हम स्टैटिस्टिक्स के स्टूडेंट नहीं है, आ, तो इस वजह से हम लोग यूनिट 4 स्टैटिस्टिक्स का सेक्शन जो है उसको बिल्कुल नहीं करेंगे। तो क्या ये सही रहेगा कि स्टैटिस्टिक्स का जो सेक्शन है उसको नहीं करना चाहिए? मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं कि आप लोगों को पूरा का पूरा स्टैटिस्टिक्स पढ़ना स्टार्ट कर दो, लेकिन स्टैटिस्टिक्स के वो पॉइंट्स जहां से हमेशा क्वेश्चन आते जो कि लगभग होते 4 क्वेश्चन, और 4 क्वेश्चंस मतलब आप लोग मान के चलिए कि आप लोगों को वो 4 क्वेश्चन कम से कम 12 से 15 मार्क्स देके जाएंगे। और नेट एग्जाम में अगर आपको कहीं से भी 12 से 15 मार्क्स का बोनस मिल रहा है स्टूडेंट्स, तो मान के चलिए आपको लॉटरी लग रही है। क्यों? तो इतने मार्क्स में आपका एलएस के साथ साथ जेआरएफ भी निकल सकता है, ठीक है। तो ये जो बारह क्वेश्चन, 12 मार्क्स के जो टॉपिक्स है कौन से, वो मार्को चेन आपके साथ होता है, आपके साथ, अ, बेस थ्योरम होता है, आपके साथ प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन होता है, और आपके साथ, अ, you can say graphical methods का जो लीनियर प्रोग्रामिंग के ऊपर क्वेश्चन आता है या फिर ड्यूअल के ऊपर आता है कभी-कभी, वो क्वेश्चन होता है। ये 4 टॉपिक्स अगर आपका स्टैटिस्टिक्स, स्टैटिस्टिक्स का बैकग्राउंड ना भी हो फिर भी आप लोग इसको कर पाएंगे, ठीक है। तो वो 4 क्वेश्चंस, 4 टॉपिक्स को अच्छे से पढ़िए, अब तक के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिए। ट्रस्ट मी स्टूडेंट्स, यहां से आपके 12 मार्क्स मान के चलिए, 12 से 15 मार्क्स, और यहां के आपके 12 मार्क्स, ठीक है। तो ये कुल मिला के 27 मार्क्स जो है ना, ये 27 मार्क्स आपको बोनस वाले मार्क्स बनने चाहिए आपके, जो कि आपने सोचा था कि हम इसको नहीं करेंगे। अब इसके बाद वाली बात, ये तो 27 मार्क्स हो गए। इसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में ये चलता है कि सर इंटीग्रल इक्वेशन के तो दो ही क्वेश्चन आते हैं, न्यूमेरिकल के तो दो ही आते हैं, कैलकुलस ऑफ वेरिएशन के तो दो ही क्वेश्चन आते हैं, तो इनको क्यों कर ले, पूरा सब्जेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि कैलकुलस ऑफ वेरिएशन का जो एक्सट्रीम का, एक्सट्रीमल का जो क्वेश्चन आया है, वो क्वेश्चन हर अटेम्प्ट में होता है, एक ही पैटर्न का क्वेश्चन होता है, हर अटेम्प्ट में होता है।
दो से तीन डिफरेंशियल इक्वेशन है वहां पे, बस दो से तीन इक्वेशन है, उन दो से तीन इक्वेशंस को आप सॉल्व करने की प्रोसीजर जान लेते हो तो आपका वो क्वेश्चन कंफर्म हो जाए। इंटीग्रल इक्वेशन में भी बहुत सारे क्वेश्चंस सेम पैटर्न के रिपीट होते जा रहे हैं, तो भले आप न्यूमेरिकल आपको डिफिकल्ट लगे for example, but calculus of variation and integral equation, इन दो टॉपिक्स को तो आप अच्छे से कर सकते हैं। और साथ ही साथ न्यूमेरिकल का एटलीस्ट इटरेशन मेथड कर दीजिएगा, क्योंकि इटरेशन मेथड से भी बहुत ही बार क्वेश्चन आ चुका है, कम से कम एटलीस्ट ये एक टॉपिक्स इटरेशन मेथड तो कर ही दीजिएगा। तो इतना कर देते हो तो कम से कम आप लोग मान के चलिए वहां पे कि आपको एक पार्ट बी का और एक पार्ट सी का क्वेश्चन मिलेगा, जो कि शायद संभव है। मैं यहाँ पे पांच क्वेश्चन को लेके चल रहा हूं कि कैलकुलस ऑफ वेरिएशन के दो, इंटीग्रल इक्वेशन के दो और न्यूमेरिकल का एक क्वेश्चन, ठीक है, जो कि जब इटरेशन मेथड पे रहेगा। तो इन पांच में से सपोज मान के चलिए आपको दो ही क्वेश्चन सॉल्व हो गए, फिर भी ये दो क्वेश्चन मतलब लगभग आपके आठ मार्क्स आपके यूनिट थ्री के जो आपका छोटा सा टॉपिक है वहां पे भी एट मार्क्स आपके minimum, it may be ten marks, it may be twelve marks, okay, but minimum आठ मार्क्स आपको यहां पे भी मिल जाएंगे। तो आप लोग यहां पे क्लियर कर रहे हो आपको कितने मार्क्स, फिफ्टीन मार्क्स एक्स्ट्रा आपके हो रहे हैं, आप फिफ्टीन मार्क्स एडवांस में चल रहे हो। अगर आप ये छोटे छोटे टॉपिक्स जो कि मेरे हिसाब से कुल मिला के calculus of variation, numerical integration, numerical analysis and integral equation, ये तीन करके चलोगे, अच्छे से पूरा का पूरा फोकस लगाओगे, एक वीक में तीनों हो जाएंगे, ठीक है, एक ही वीक में तीनों हो जाएंगे। उसके बाद जो हमारा यूनिट फोर है स्टैटिस्टिक्स का, उसके लिए भी तीन से चार दिन दोगे आपका हो जाएगा। पांच से छह दिन आप वो दस टॉपिक्स को दे देंगे, पूरा डेडिकेटली देना है, पांच से छह दिन में आप वो दस टॉपिक्स को भी कवर कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपको दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस दिन मैक्सिमम, इतने टाइम में आपके यहाँ पे थर्टी प्लस मार्क्स आ ही जाएंगे, ठीक है। अब ये जो थर्टी प्लस मार्क्स आपको आ गए, हम बात कर रहे थे वन ट्वेंटी प्लस की, हम वन ट्वेंटी फाइव की बात कर ले तो वन ट्वेंटी फाइव में से थर्टी फाइव तो आपको यहां पे मिल गए, बचे कितने, सिर्फ नाइन्टी मार्क्स। अब इतना तो प्रिपरेशन आपको करना ही पड़ता है। Real analysis, linear algebra, OD, PD के बाद कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है, अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा है, इन प्योर सब्जेक्ट्स है और अप्लाइड के सब्जेक्ट्स। सपोज इसको भी आपको डाउट है कि सर इसमें इतना सारा सिलेबस है, कौन कौन सा कर ले और कौन कौन सा छोड़ दे, तो IFAS का जो यूट्यूब का चैनल है वो कब काम आएगा। देखिए वहां पे हर सब्जेक्ट के आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए गए, यूट्यूब में वीडियोस बनाई गई है, हर एक टॉपिक को अच्छे से देख लोगे। जैसे कि रियल एनालिसिस के मैंने दस से बारह टॉपिक्स बताए हैं, उन टॉपिक्स के ऊपर बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो उन टॉपिक्स को अच्छे से कर लो, उनके PYQs को अच्छे से कर लो।
बाकी सिलेबस तो ओवरऑल आपको आइडिया आ चुकी है, बिकॉज अगर आप एक्सपेक्ट करके चल रहे हो कि आपको 120 प्लस मार्क्स लेके आने हैं तो मेरे हिसाब से आपने प्रिपरेशन पहले से स्टार्ट की होगी। लेकिन वो 10 टॉपिक्स को अच्छे से फोकस कर लो। लीनियर अलजेब्रा के भी 6 से 7 टॉपिक्स हैं, के ऊपर अच्छे से फोकस आप कर सकते हैं। You can say partial differential equation जो अगर आप लेते हो तो उसमें क्लासिफिकेशन का of second order differential equation होता है, पार्शियल डिफरेंशियल, उसके ऊपर 100% क्वेश्चन मिलता है हर एग्जाम में। कोशी प्रॉब्लम के ऊपर क्वेश्चन मिलता है, रॉन्स्किन के ऊपर क्वेश्चन मिलता है, इनिशियल वैल्यू के प्रॉब्लम के ऊपर क्वेश्चन मिलता है। तो कुछ क्वेश्चंस है ना जो कि कंफर्म है। सिलो पैकेज के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, तो सिलो पैकेज यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी बहुत बार क्वेश्चन आ गया। तो अगर आप ये पैटर्न वाइज ये आप हर एक सब्जेक्ट के वो 5, 7 या फिर 10 टॉपिक्स निकाल देते हो और उनके ऊपर प्रॉपरली फोकस कर दोगे हर एक टॉपिक के लिए, तो मेरे हिसाब से ये 90 मार्क्स जो लाने हैं ना, बड़ी आसानी से आप लोग ला सकते हो, बड़ी आसानी से ला सकते हो। तो क्योंकि आपको पता होगा real analysis and linear algebra ये दोनों सब्जेक्ट मिला के 120 प्लस मार्क्स को पूछा जाता है। इतना मार्क्स आपका सिर्फ 2 सब्जेक्ट पूछे जा रहे हैं, आपको 6 सब्जेक्ट आपके साथ है और इन 6 सब्जेक्ट्स में मैं मैट्रिक्स बेस्ड टोपोलॉजी को तो काउंट भी नहीं कर रहा, फिर भी वहां से 1 से 2 क्वेश्चन सेम पैटर्न के रहते हैं जो कि आपको कॉम्पैक्टनेस एंड कनेक्टेडनेस के ऊपर पूछे जाते हैं। तो मेरा मानना है कि इस 6 सब्जेक्ट में आपको 90 मार्क्स लाना कोई बड़ी बात है नहीं, अगर आप ढंग से क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर देते हो। अब जल्द ही मैं एक नई वीडियो लेके आऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से पेपर को अटेम्प्ट करना है, जिसके बाद आपको आइडिया आ जाएगी कि भाई आपके जो टेस्ट होते हैं, मॉक टेस्ट होते हैं, यूनिट वाइज टेस्ट होते हैं, तो किस प्रकार से कर ले। ठीक है, तो मिलते हैं स्टूडेंट जल्दी एक नए वीडियो के साथ। और मैं आशा करता हूं कि आज का जो मेरा टॉपिक था जो कि 120 मार्क्स को कैसे टारगेट करें वो आपको समझ में आया होगा। जनरल एप्टीट्यूड के 15, यूनिट 4 के 12 और यूनिट 3 के जो कि calculus of variation integral equation, इसके कम से कम 8 मार्क्स, ये टारगेट अच्छे से कर देते हो। देखो आपको भी पता है क्रिकेट में अगर लोअर ऑर्डर अच्छा सा खेल जाता है ना तो बहुत ज्यादा स्कोर बनता है। टॉप ऑर्डर फेल्ड हो जाए, अच्छा स्कोर कर ले, लेकिन स्कोर बड़ा बनेगा इसका गारंटी हमेशा नहीं होती। लेकिन हाँ, लोअर ऑर्डर अच्छे से खेले तो हमेशा फायदा होता है। क्यों? तो आपको नीचे जो एक्सपेक्टेशन नहीं होते ना कि यहां से आपका स्कोर आएगा, यहां से आपके रन्स बनेंगे मैच में, वो भी रन्स बन के आ जाते हैं। जैसे कि आपको पता है टेस्ट में जब लास्ट विकेट बची हो या फिर एट, 8 विकेट जा चुकी होगी, उस टाइम पे अगर कोई 25 से 30 रन की पार्टनरशिप कर देता है ना, तो वो पार्टनरशिप स्टार्टिंग के 100 रन की पार्टनरशिप के इक्वल हो जाती है।
कि उस टाइम पे उतना प्रेशर बढ़ जाता है लास्ट के 20 से 25 रन्स के वजह से। तो वही होता है कि अगर आपने जनरल एप्टीट्यूड को, अगर आपने यूनिट फोर को, यूनिट थ्री के कुछ टॉपिक्स को अच्छे से कर लिया ना, तो वो बहुत ही ज्यादा इंपैक्टफुल रहेगा आपके स्कोर के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपके वहां से मार्क्स आने की वजह से आपको जो आपके प्योर सब्जेक्ट से आपका डोमेन है उसके ऊपर आपको कोई टेंशन नहीं रहेगा, कोई प्रेशर नहीं रहेगा कि यहाँ का क्वेश्चन गलत होगा तो मैं क्वालिफाई नहीं हो जाऊँ। क्यों? तो आपके पास बैकबोन है, आपके पास ऑलराउंडर वाली चीजें हैं, आपके पास लोअर ऑर्डर है जहां से आप मार्क्स लेके आ सकते हैं। ठीक है, तो ऐसा ही प्रिपरेशन अगर आप लोग कर देते हो तो मुझे लगता है कि आप लोग बहुत ही अच्छा स्कोर और बहुत ही अच्छी रैंक लेके आएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक्स कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स के साथ, अपने फ्रेंड्स को भी बुला लीजिए, वो भी इस प्रकार की वीडियो देख ले, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो वो भी आने वाले टाइम में IFAS IFAS के साथ जुड़ के जो भी प्रिपरेशन है उसको एक अच्छे लेवल तक लेके जाएंगे। तो thank you so much students for watching this video and all the best. Thank you.